Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लाई हूँ जो आपकी आँखों के लिए है, जो आँखों के Dark circles, आँखों के नीचे जो काले घेरे हो जाते हैं उसके लिए है। दोस्तों, हमारी आँखें अगर सुंदर होती हैं तो हमारे फेस की सुंदरता दुगनी हो जाती है और अगर हमारी आँखों के नीचे काले घेरे होते हैं तो हमारी जो फेस है वो भी एकदम डल लगता है और हमारे जो फेस की चमक है वो भी कम लगती है। तो इसी के लिए मैं आज एक ऐसा नुस्खा लाई हूँ, एकदम सिंपल है, जो आपके आँख के जो काले घेरे को दूर करेगा। पहले जानते हैं कि Dark circles आँखों के नीचे क्यों होते हैं। जब हमारी नींद पूरी नहीं होती है दिन में, हमें एट घंटे, आठ घंटे की नींद पूरी करनी चाहिए। अगर आपकी आठ घंटे की नींद पूरी नहीं होती है तो आपके आँख के नीचे काले घेरे हो जाते हैं, Dark circles आने लगते हैं। और हमारे खान पीन की वजह से भी होता है। हम बाहर की अगर ज़्यादा ऑयली चीज़ें खाते हैं और खान पीन का अच्छे से ध्यान नहीं रखते हैं तो उसी कारण भी हमारे आँखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके लिए क्या रेमेडी मैं लेके आई हूँ। सबसे पहले इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए खीरा। खीरा आसानी से हर किसी के किचन में मिल जाता है और खीरा आँखों को ठंडा रखता है। खीरा को काट के हम आँखों में भी लगाते हैं हमारी आँखों की ठंडक के लिए। इसको हमें क्या करना है, इसको अच्छे से वॉश कर लेना है और इसको कर लेना है कद्दूकस। इसका छिलका नहीं निकालना है, छिलके के साथ ही करना है कद्दूकस। ये देखिए मैंने इसका कद्दूकस कर लिया है और एक कटोरी में मैंने इसका जूस निकाल दिया है। छलनी की सहायता से चम्मच से प्रेस करते हुए मैंने थोड़ा इसका जूस निकाल लिया है। खीरे का इसमें हमें एक चम्मच के लगभग हमने जूस निकाल लिया है। इसमें आपको अब इसमें ऐड करना है आपको एक चम्मच के लगभग हनी। हनी हमारी आँखों के नीचे जो काले घेरे होते हैं उसको दूर करने में बहुत मददगार है, जो हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। हमें इस एक चम्मच के लगभग डाल लेना है इसमें हनी और इसको कर लेना है अच्छे से मिक्स। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको आपकी आँखों के पास अच्छे से अप्लाई करना है। आँखों के चारों ओर आपको मालिश करनी है अच्छे से। अगर ऐसा आप रेगुलर आप एक या दो हफ्ते के लिए करते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। आपको एक हफ्ते में असर दिखने लगेगा। बट दोस्तों, आपको इसे रेगुलर करना है। रात में सोने से पहले आप इसे लगा लें अपनी आँखों के पास। अगर आपका पॉसिबल है तो पूरी रात भर इसे लगा के ऐसे ही सो जाएं या फिर आप एक घंटे बाद वॉश कर लें। ऐसा अगर आप रेगुलर करोगे तो आपको बहुत जल्दी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और मेन बात ये है कि आपको सबसे पहले अपने खान पीन का अच्छे से ध्यान रखना है और आपको आठ घंटे की नींद पूरी करनी है। और ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो या थोड़ी सी भी इंटरेस्टिंग लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस रेमेडी को ट्राई करके मुझे कमेंट ज़रूर करें। Thank you so much.